हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं बलकि वो एक जादुगर्भी हैं जिन्होंने अपनी शांदार अभिनेसल लोगों का दिल जीत लिया है राणा एक ऐसे सुपरस्टार है जिनका नाटक ये अजीब जिन्दगी अब तक सौमा शोपूरा कर चुका है कलितिहास के पंदों पर राणा का नाम लिखा जाएगा राणा इस जगत के बेताज बाश्या माने जाते हैं राणा एक ऐसे सुपरस्टार है जो सिर्फ इस देश में ही नहीं बलकि पूरी दुनिया में मशूर है इतनी कम उम्र में इतना मान सम्मान शायद ही किसी सूपरस्टार को मिला होगा राणा वो एक्टर है जिसका काम्याब शो ये अजीब जिन्दगी कल अपना सौबा शो पूरा करने जा रहा है एक्टी नाम राणा, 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 कोई नाम नहीं मीडिया वालोंगे पार दूस्तरा कुस्तो करना पढ़ेगा इसका प्रक्षित प्पोन कुस्तो के पारे दूस्तरा प्रक्षित प्प्पोन एक बार कहा नहीं मतलब नहीं एक बार कहां नहीं मतलब नहीं कोई छुटी नहीं मिलेगी मेरे टुकड़ों में पलते हो और मुझसे जवान लडाते हो तुम लगता तुम्हें मेरी बास समझ में नहीं आ रही है वह ही आके समझाना पड़ेगा क्या देखो सुबह सुबह फोन मत किया करो मुझे हलो आपने उस पत्ती को बोल फोन उठाए वरना मैं अभी तेरे खार आ जाओंगा देखो अमर शान्त हो जाओ मैं कुछ करती हूँ ना तुम्हें पैसा मिलेगा ना ही कोई छुटी समझ रहे हो ना डालिंग इस तरह से गुस्या नहीं होते आपका बेपी हाई हो जाएगा ये लीचे रामो रामो कहां मर गया ये डालिंग रामो बाजार गया है मैं देखती हूँ रिलेक्स आरियू आरियू सिर्ची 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 क्या सिर्ची ऐसे क्या गल्ती हो गई मुझसे क्या मुझे छोड़के उस बक्वा सेक्टर राना बे इतने महरबान है अरे आकर मैं राना से बड़ा स्टार हो इस्टार हो नहीं सिर्ची आजकाल राना का दोर है और उसे मैंने कहां से कहां पहुचा दिया, यह तो तुम्हें मालूंगे, ना? हाहा, मुझे पता है कल उसका सौवशू है, । सर्जी, सर्जी मुझे भी वहां पुचा दिजे न, अब भरतास्थन होता मुझसे, इससे जाद में स्यानी पामगा, सर्जी, सर्जी प्लीज, मुझे बद फर से स्टान प्रिसी फ्राट प्नादीजी, प्लीज, अरे अमा, यह क्या कर रहे है, उठो, उठो अच्छा ठीक है, कल तुम शू पर आ जाना, थेटर में, मैं तुम्हें नए तरीके से लॉंच करूँगा सच सेड़ जी, हाँ, लेकिन तीन घंटे पहले पहुंच जाना अरे सेड़ जी, तीन नहीं, चार घंटे पहले हज़र हो जाऊँगा ताइक यू, ताइक यू सेड़ जी, ताइक यू जाले, कल तो राना का सौवा शो है, तो फिर आप अमर को कैसे लॉंच करोगे रीटा, जाहरी को असली हीरे की पहचान होती है, अमर वो हीरा है, उसके अंदर हुना रहा है, कल उसकी शो में एक नई एंट्री करवाऊंगा अगर दश्कों को पसंद आ गई, उसे रख लूँगा और वैसे भी, राना आजकल बहुत ओड़ रहा है दाले, आपका दिल कितना बड़ा है राना, आज तो तू गया, क्योंकि आज मैं हर तरफ चा जाओंगा लोग पागलों की तरह चलाएंगे आम मर वन समो, आम मर वन समो येस, टाइम टू शॉहमार, कमन, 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 कमन येस, माय वालेट, येस, राना, आज सब को पता चल जाएगा के कौन है असली स्टार कौन है टालेंटेड मुझे चक्कर से क्यो हा रहे है औरी, बसीना ये तु बसीना क्यो हा रहे है मुझे ये हो क्या रहे कुछ हो क्या रहे है यह— टो—टो, टो, टो को फो फ।, झाल, अब ह pocz़ कर आप रचा? वा… वा Cantonese भॉ ह literally दोक्टर, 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 जब देखो काम, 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 दोक्टर साब की चिक-चिक, मरीज की दवाई, यह है वो, यह है एक जगह है जहां मैं सुकून से गाने सुन सकता हूँ क्या बत तबीजे ये, आ गया ये, देखनूंगा इसको, छोड़ूंगा नहीं एदर इएएए, जड़कि देखने हुआए, भरसम, करसम बटत भीजे अस्तापका, दिर दोर्स दपन औरावाई, भरसम, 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 भरसम सर, यह तो मशूर थेटर आर्टिस्ट आमर है सर, बला इससे कोई क्यों मारेगा वो भी हॉस्पिटल में बला गोट के मारा गया लोग सर, यह आपका पेशेंट है आप में इसे आईसे बिना इटेंटेंट के यहां पे छोड़ दिया, अकेले? आप में सरी सर, लेकिन अमर को यहां फूड पूजिनिंग के इलाज के लिए लाया गया था और इनकी दभीय ठीक हो रही थे, इसलिए मैंने सोचा की उसे अकेला छोड़ दो अब यह बताओ के यहां पे किसी को देखा था आप लोगों ने, कोई आया था आमर से मिलने के लिए हाँ सर, मैंने देखा था, वो फायर एक्जिट के पास से वो बंदा गया हो सर, बहुत ही बत्तमीज आदमी था हो उसका चेहरा तो याद होगा तो है तो सरफिरे इंसान की मैं शकल कैसे भूल सकता हूँ परेड़ी सर, स्केच ए, यह तो मनोहर है, प्राइट ठेटर का मालिक सर, जिस दिन यह बत्दिमाग आदमी आपके हाथ में आगया न, मेरी तरफ से भी खुब दोना इसको सर, यह मनोहर तो बड़ा पहुचा हुआ निकला इस मनोहर को बिना बताए पूश्टाच के लिए ले जाना होगा वरना यह हाथ नहीं आएगा लेकिन वो कैसे सर यह प्राइट ठेटर में कौनसा नाटक चल रहा है, नाम क्या है यह अजिब जिन्दगी नाटक का नाम है सर, उस नाटक का तो आज सवावा शो है शो कितने बज़े? छे बज़े और खतम होता है, आठ बज़े शो देखने जाना है? नहीं, वहाँ पहरा देना है, चुँआ Darling, थेखा हमारे और की स्कुरटी किनी साकत है लेकिन, डर्लिंग, हम तो यहाँ के मालिक है ना तो क्या हुआ, कानून सब के लिए बराबर है हमें अपनी तलाशी देनी चाहिए डर्लिंग, लेकिन आप यहाँ के मालिक हो मैं आपकी वाइफ, तो मैं यहां की मालकिन हुई और अगर मेरी चेकिंग सब के सामने हुई तो वो मेरी इंसल्ट होगी और बी वेरी अपसेट Okay, आओ डाली Excuse me sir, आप बिना चेकिंग के अंदर नहीं जा सकते आप ज़रा इदर आएंगे प्लीस Madam, आप भी तुम जानते नहीं हम इस टेटर के मालिक हैं नए आयो क्या Sorry sir, मुझे पता नहीं था Sorry madam Okay, सुन मेरा ख़डू सेथ आगया मैं रखते हूं न Sir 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 धन्यवाग अमारे जो आप पधारे Nuri Nuri यहां Sir यह आपको आपकी सीट तक ले जाएगी पूरा फ्रंट रो मैंने आपके लिए भुक्या है ठीक वैसे जैसे आपको चाहिए था भई खास इंसान के लिए खास सीट Sir आपकी इचाज़स्त हो मैं बेक्स्टेज जाओ हाँ हाँ जाओ Enjoy the show sir आईए sir आईए ma'am तुम कौन होती हो हमें सीट पे ले जाने वाली आम इस थेयाटर के माली कहा है मुझे मालू में एक सीट कैसे लगी है और कहां बैठना है आँ माटा ए रूको तुम Welcome ma'am Welcome sir Hello sir Hello ma'am आईए मैं आपका आपकी सीट सक लेके चलती हूँ आईए sir कोई ज़रोद नहीं है हम खोज चले जाएंगे Darling आने दो नहीं से आईए sir आओ याओ बैठो देखा आगे वाली पूरी रोमे मैं और सिफ तुम Sir, ma'am आपलो कुछ लेंगे कुछ थंडा कुछ स्नाक्स वागे रा Thank you so much अभी हमें कुछ नहीं चाहिए और अगर मुझे कुछ चाहिए होगा तो मैं खुट फुट कूट से जा कि रे रहोगा And please do not disturb us Okay ma'am तील करता है इनका तुम कलाद अपातू मैं मेरा भी यही मन करता है कि रे वीं आदिया, क्या खाब है? मनोर आगिया, अंदर नाटक देख रहा है, उसकी गाड़ी भी पार्किंग में गड़ी है ठीक है, नाटक आदा माने का वेट करते है सर क्यों नाटक हम मनोर से अंदर जाकर पूछ दाश करें नहीं, अंदर नहीं, त्याट ही कर रहा है, अंदर हांगा मां मज जाएगा जितने भी एंट्रेंस थेयर्टर पर सब है नजर रखते हैं सर मैं आडिटोरेम के अंदर जाकर नदर रखता हूँ, शोव भी देख लूँगा और नदर भी रखूँगा मात, मात जिससे पकड़ने आया थे, उसे ही किसी ने मार दिया अब अब इतने लोगों के सामने है अब इस अब एक ही ताह दिख रहा है लगता कि छिती तीज अतियार का इस्तमाल किया जया है जाको जैसा वार सामने से रुआ है यह चलते है नाटक में पिसी ने आमला किया सर्, यह देखिये यहांसे टूटी कोई गड़ी मिली है आप इसे कोई पहचानता है इस गड़ी को? यह वो, मेरे हस्बिन के वाच है माडम, माडम संभाली आपने आपको तपाई हुई है आप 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 बैटी थे ना मनवर जी के साथ कले देखने के लिए जी मैं उनके पास बैठी थी लेकिन मैं मैंने कुछ नहीं देखा जब लाइट आए तो मैंने देखा कि आप इनके बगल में बैठी थी तो आपने कुछ देखा या सुना तो होगा ना? या फिर यह ऐसा तो नहीं कि आप इनके अपने पती मनवर को साथ आप यह क्या कह रहे हैं? मेरे हास्मेट की बहुत हुई है मैं प्लें देखने में इतनी खोगा इतनी वो क्या है ना सर राना सर इतनी अच्छी एक्टिंग करते हैं कि लोग उनकी एक्टिंग देकर सब कुछ भूल जाते हैं तो मैंनेजर साब आप आप कहा आते जब यह कौन हुआ? मैं यही था सानू, बेक्स्टेज और इनकी आसपास और कॉन बैड़ा था? रीटा मैडम के अलावार कोई नहीं बैड़ा था मनोर जी के लिए मैंने पूरी फ्रंट रोग खाली करवाई थी उन्हें इसी तरह की सीटिंग बहुत पसंद थी खमाल है बास में कोई भी नहीं था कुछ नो कुछ तो करबड़ है यह मैडम इनके बगल में बैटी थी मगर लिनों ने कुछ देखा नहीं सुना नहीं कैसे हो सकता चलो इनसे पूछ लेते हैं शायद इन मेंसे कोई कुछ बता सके प्लीज आप लोग शांत हो जाएए देखे हमारी तहकीकाद चल रही है सर हमें क्यों रोग के रखा है हमें जाने क्यों नहीं देते आप आप लोगों के सामने एक आदमी का खोन हो गया है अगर आप मेंसे किसी ने कुछ देखा हो कोई खास चीज कोई ऐसी चीज जो अजीब लग रही हो जिसे हम खूनी तक पहुंच सके नहीं सर कुछ नहीं देखा कुछ तो सुना होगा मनोड जी की चीखने की आवाज है या फिर या फिर कुछ और नहीं सर नहीं सर नहीं सर कुछ नहीं लगता है इन लोगों ने सोच लिया कि एक साथ ना बोलेंगे ठीक है फिर आपको लंबे समय तक यहां रुखना पड़ेगा सर सर मुझे कुछ बताना है आप सर मैं नूरी हूँ और यह नैना हम थीएटर के अटेंडेंस है क्या कहना चाहते हैं सर एक्चुली सेर जी ने तो मुझे सीर तक लेजाने की भी इजाज़त नहीं दी थी लेकिन रीटा मैम के समझाने पर नैना उन्हें लेकर गई थी तो क्या देखा तुमने वाब उन्दोनों के बीच कोई जगड़ा या अब किसी बात को लेके अनबंते नहीं सर कुछ देखने का मुखा ही नहीं मिला क्योंकि उन्दोनों ने मुझे वापस भेज़ दिया और जब मैंने रीटा मैम से कुछ कोल रिंग्स वगेरे के लिए पूछा तो उन्होंने साफ मना कर दिया और कहा कि उन्हें कोई डिस्टरब ना करे क्या ये रीटा नाटक के दौरान बाहर गई दीखा पता नहीं सर, हमने तो कुछ नहीं देखा ठीक है तो इस्टार से भी मिल लेते हैं मिस्टर राना आप क्या बता सकते हैं? कैसे वह ये सब? मैं क्या बता हूं सर मैं वही पर था, लेकिन कुछ देखी ने पाए सब मेरी वज़े से हुआ सर मेरी वज़े से उनकी जान गई मैंने थोड़ा भी द्यान दिया होता तो तो आत मेरा सारा द्यान अभी नहीं पर ही था सर सौवेशों का जो प्रेशर होता है सब मुझे ही पता था सीर्जी की किसी की साथ कोई दुश्मनी? दुश्मनी? दुश्मनी तो सबसे थी सर सब उनसे जलते थे आप कबसे जानते थे सेर्जी? बर्सों से सर जब मैं पहली बार इस शहर में काम डुणने आया था तो तो इनोंने ये मुझे काम दिया था इनोंने मुझे स्टार बनाया और आज यह कौन है? सर यह नत्तू है, मैरा असिस्टिंट है तुम कहा थे? सर यह बैक स्टेज था विचरा बोल नहीं सकता सर, सर, सर जितनी जल्दी हो सके प्लीज खुनी को ढून निका लिए सर शो अगर वापस शुरू नहीं हो तो शो तो नहीं शुरू होगा जब तक केश स्वाल नहीं हो जाता टेटर बंद रहेगा सर, मिल गया मिला मिला क्या मिला तारिकाजी? मानोर के गाव के स्केम में फ्यून का सुखा हुआ बुलबुला सुखी वे खुण का बुलबुला में को समझा नहीं कून का बुलबुला हाहह सुनने में कितना खतरनाक लगता नहीं क्या हो गया देहा से? ए, की कह दो? मैं संजाता देहा, इस गाव देखर रहो उसका? कि इसे थेज चुरी से किया गया गाव लेकिन इतनी भारिकी से किया गया ये गाव कि मैंने अपनी जिंदगी में इतना भारिक गाव कभी देखा ने ऐसा है जैसे किसी ने बहुत तेजी से छुरी इसकी तरफ ठेकी, छुरी सीथ ही इसके सीने में गुशी और वही इसकी मौत हो, इस्टेंड डेथ लेकिन छुरी से इतना बारिक खाओ कैसे बन सकता है सर और वह इतने सारे लोगों के सामने है उनके नहीं दया, अगर छुरी कुछ इस तरीकी के होगा ठीके सर, मान लिया के इसकी मौत इस चाकुस से हुई है, पर यह खूण का बुलबुला, यह कुछ समझाने है, क्या चक्कर है? खूण का बुलबुला मतलब एर एमबोलिसम एर एमबोलिजम। सालों के साब मैं कुछ समझा नहीं। मैं समझा नहीं। देखो अगर कोई चीज किसी की तरह बहुत तेजी से खेकी जाएगी। इतनी तेजी से ये छुरी हवा को चीरती हुई इसकी सीने में खासी। और उस हवा को चीर में ने कि हवा का एक बुलबुला भी इसके जख्त पे लेकर के गई। और वो हवा का बुलबुला कहलाता है एर एमबोलिसम। लेकिं डोग्सवाब आप इतने यकीन के साथ कैसे के सकते हैं कि इनकी मौत एर एर एमबोलिसम के वज़े से हुई है। जब दने कि क्या जरूत थी। अगर नहीं बताता है तो तुझे एर एमबोलिसम का पता कैसे चलता है। देखो देयार यह किसी साधरन चुरेबास का काम नहीं है। यह किसी एक्सपर्ट का काम है। एक्सपर्ट। ऐसे। हां ऐसे। तो इस मामले में तो हमारी मदद एक आदमी कर सकता है सज्जू सज्जू? कौन सज्जू? सज्जू बहुत बड़ा चुरेबाद है एक मॉडर के केस में इसे जेल भीज दिया गया था यह पता सकता है कि शहर में उसके अलवा और कौन चुरेबाद है पता करो इस वकत कौन से जेल में और उसे बाहर लाने का बंद वसकरो, अभी औरी और्डियंस में चलते शो में मनोर का कौन हो गया है पता ही नहीं चलना है कि एक खुनी आया कहां से और कहां से निकल गया नहीं सर यहां से तो कुछ मिला भी नहीं जिस हतियार से खून हुआ आप, वो भी नहीं बिला वही तो, अजीब बात है यहाँ अस मनवर बैठा था स्टेज से किसी ने सामने से उस पे मार किया और वो हतियार भी गाया बे और खूनी भी गाया बे श्रीया स्टेशी टीवी फूटेज चेक करो, देखो, कोई यहां से आया गया, आया गया स्ट, वांच और इन सब को जार लाइन में कड़ा करो सब के तलाशे लेते हैं स्कीज मी जी माम अभी जो शोव चलना था उसका फूटेज दिखाए प्लेस माम आडिटोरियम के अंदर की फूटेज अफ शाय नहीं देख पाएंगे क्योंकि शोव के दौरान लाइट बंद होती है कोई बात ने, हमें फिर भी सारी फूटेज देखनी है कौन अंदर आया, कौन बाहर गया, सब कुछ ओके माम सर, हमें जो पता था, हम औरड़ी आपको पता चुके हैं अब हमें क्यों रोके रखा है हाँ, हमें भी इंदर जाना है एक मिनट, एक मिनट, देखिये, आप सब की तलाशी ली जाएगी उसके बाद जिसको जहां जाना जा सकता है बड़ा कॉपरेट कीज़े, प्लीज Map हम झाइ कर दो जाएगी कर दो हम लादा कर दो पादब लीज़े हम झाएगी पर वालना जाएगी थेटा, क्या हो आपको, ठीक है? मेरी थीख नहीं लग रही है, हुथ थाकावट हो रही है, मैं रहेस्ट करना जाते हूँ सब, प्लीज, मैं घर जाना जाते हूँ सेर, इनकी थीख नहीं लग रही हुए ठीक है, इनको घर चोड़ दो सब, मेरे गाड़े पारिंग लोट में है, मैं चलिए जाओंगे, थांक्यू सुमाँच अरिंग लोट तर छोड़ दो यह सर, आए अराम कमाल है कोई अपनी जगह से उठावे नहीं है एक मनेट, रिवाइन कीजए यह यह सर, इन बेसे तो किसी के पास कुछ भी नहीं पिला कमाल यह अथियार गया कहा ठीक है अभी आप लुग जा सकते हैं जरूरत पड़ेगी तो आपको दुबारा बुलाएंगे थांक्यू बेहाँ अच्रिया सर, एक औरत अपनी जगह से उठी थी यह पांत दस मिड़ बाद वापस लौटी और अपनी जगह पर फिर से बैठ गए कौन थी वह अरत रीटा माय काड वह अभी अभी पार्किंग लॉट में होगी उसको पकड़ो जल्दी यह रीटा बहुत बड़ी ड्रामेवाज है ठीक है आप ध्यान से हां सामने देखिए आराम से चलिए आराम से थैंक यू सो मच एक काम करिए आप बैठिए मैं अभी आती हूँ और आपको डॉक्टर के पास लेके जाती हूँ ठीक है यह सर शेवंती नीटा को रोको जल्दी ए रुक बाहर निकल क्या हूँ निकल आप क्या हूँ रहा है क्या बत्ते मीजी आप मुझे घर कुने जाने दे रहे मनोर का खोन करके भाग रही हो साथ पचास को आडिटोरियम से बाहर निकली थी तुम अपनी जगा किसी भाड़े का टट्टू को भिछाया मनोर का खोन करवाया और पांच-दस मिनट के बाद वापस वहां पहुँच कई यह क्या कह रहे है आप मैं कही नहीं कही थी आपके आडिटोरियम में हर जगा सीसी टीवी कैमरे लगे हुए सब कुछ रिकार्ड हो रहा है कौन आया कौन गया सब कुछ फिर भी जुट बोले हो तुम हाँ मैं थेयर्टर के बाहर काई थी क्यों क्यों गई थी क्यों कि मेरी गन नहीं चल रही थी क्यों गन जोड़े से तो इससे मनोहर का कौन गई मैंने मनोहर को नहीं मारा और मुझे इस बात का बहुत अफसोस है कि मैं उसे नहीं मा सकी मैं मनोहर के साथ यहां पे इसे लिए थी कि मैं उसे मा सकूँ लेकिन जब मैंने गन निकाली तो वो चल लही रही थी उसी को चेक करने के लिए मैं पहर आई थी सामय निकल रहा था इसलिए मैं वापास चली आई क्यों मारना चाहती थी मनोहर को? उसने अमर को मारा था उसका बदला लेना चाहती थी अमर के खून का बदला? अमर मेरा बहुत ही स्पेशल दोस्त था हम एक दूसरे को चाहते थे हम दोनों बहुत करीब आचुके थे शायत इसी के बारे में अमर नोहर को भनक पड़ गए थी और जब अमर का चाना खून हुआ तो मैं समझ गए थी कि मनोहर ने अमर को मारा है अरे मनोहर जैसे घटिया इंसान से तो मैंने पैसे के लिए शाली की थी लेकिन मेरा दिल मेरा दिल सिफ अमर को चाहता था लेकिन अमर मुझसे यहां जाता, प्रहम बंच को चाहने लगा था लेकिन तुम मनोहर को तो कहीं भी मार सकती थी यहां तीयटर में क्यो मारने याई थी, इतनी बीड़ बार्ड में यह क्या क्लती, मनोहर मुझे अजबदस थी यहां पे ले आया था कह रहा था कि राना का सौवाज शो है, मेरी कोई स्पेशल एंट्री होगी, मुझे सम्मानित किया जाएगा वगरा वगरा मुझे लगा, यही सबसे अच्य हमोका है, अंधेरे में मैं उसे मार दूंगी, और फेड में निकल लोगी मनोहर की स्पेशल एंट्री, यह क्या है, मुझे नहीं पता, यहश्वन ने मनोहर को इस स्पेशल एंट्री के बारे में बताया था, मनोहर सुबह आया भी था, इस स्पेशल एंट्री की रहासल के लिए, तर फिर तो इस स्पेशल एंट्री के बारे में, यहश्वन से ही आप तो वैसे एकदम फिट लग रहे हैं हाँ मेरा सच उगलवने का स्टाइल भी वैसे का वैसा ही है क्या साप आपका थपड़ और दरवाजा कैसे बूल सकता हूं साप पर साप अभी तो अपन आपका महमान है कुछ खातिरदारी तो बंदी है न साप बकवास बनकर और ये बता के तू किसी चुरीवास को जानता है जो इस शेयर का हो और जिसने पहले कभी तेरे साथ काम कियो आप तब घला सुक रहे हैं तोड़ा पानी मिलेगा अब बता आप जानकर क्या करोगे साथ मतलब पुझे पता है आप पता है लेकिन एक शर्थ पर बता हूँगा तो CID के सामने शर्थ रखेगा साथ पहली बार CID के काम हूँगा तो शर्थ तो बनता ना सापरी बोल ने इस अजम आप करवा दो साथ पिर मैं आप को इस शहर के एक से खरेक छुरे बाज का पता बता दूँगा सज्जू अगर तेरी बात सच निकली ना तो इसके बारे में हम बाद में सोच सकते हैं ठीक है साब बताता हूँ एक छुरे बाज है जो बड़े मेदान वाले सर्कस में काम करता था का मिले गई अब कहा मिलेगा यह मुझे पता नहीं यह आपको बड़े मेदान में जाके पता करना पड़ेगा हम कुछ पता करने वाले ने पता करेगा तू देले फोन गुआ जल्दी स्पीकर पर लगा हलो काका में सजू अरे सजू कैसा है तो तेरी सजा पूरी हो गई नहीं काका अब लगता है जल्दी पूरी हो जाएगी काका वो राजु झूरे बाज अपने सर्कस में काम करता था ना क्या आप भी वो सरकस में काम करता है अरे नहीं बेटा सरकस तो कपका बांध हो चुका है अब तो उसकी जगाए यहां मैदान में बच्चे खेलते हैं और राजु का भी कोई पता नहीं तुमने तो राजु को देखा है ना दिखता कैसे है वो यहां नहीं यह तो पड़ी अभी अभी जित को फोन लगा पता करो का है वो यह सर क्यों साब आपका काम तो हो गया है न साब अब मेरा काम कर दीजिये न साब यू असक्यू रहा है साब सच्चू एक बात हमेशा याद रखना है सी आईडी और चोर का रिष्टा हमेशा एक तरफा होता है जहां पे सिर्फ चोर सच बोलता है दो दो खून करके तरजा माफ करने की बात कर रहा तू दिमाग कराब है तेरा ले जाओ से सर सर अभी जीट सर का फोन नहीं लग रहे किसी का भी फोन नहीं लग रहा सर अमें ट्रेटर में भी जाना होगा कैसे है यह शंदिया अरे सर आप यहाँ यहाँ आप से कुछ फूच्टाश करनी थी सर में आपको सब कुछ बता चुका हूँ, मुझे और कुछ नहीं पता आप बस इस केस का हल निकलवाईए और यह थेटर फिर से खुलवाईए हल तो तभी निकलेगा यश्वन जी जब आप हमें स्पेशल एंट्री के बारे में बताएं स्पेशल एंट्री? वो कहा है सर? वही जो आपने मनवर से कहा था कि आप उसे किसी स्पेशल तरीके से एंट्री करवाएं क्या है वो स्पेशल एंट्री? सर अब आप कैसे जानते हैं इस स्पेशल एंट्री के बारे में? देगे हमें तो बहुत कुछ पता है पहतर होगा आप अपने हां बता दोगा और ना पुल्ट प्रावल्ब्लम मोझाएगी सर वो मुझे कुछ नहीं पता मुझे तो वो बस मतलब इतना बता गया थे कि जो कुछ भी तुमसे कहा गया ना सब कुछ सच सच बता कि मुझे सर वो मुझे बताया गया था कि नाटक खत्म होने के दस मिनिट पहले सब सेचिन सबालो से श्रेया बंच बंच क्युकलाई बंच इतने नो को दाया सब्सक्ते धेड़ै क्याताई दोर्च तराओढ़ गाव अनक निमिडस अनन केंफ द प्रकतरा थे आपम इज दो सब्सक्राई अन्हें अनिट प्र gefर्रों, श्रुट्स में थाओड़ बंच अटना सरह? अटना सरह? यह दर्वासा? अटन के देखते हैं मैंगोड लें उमाल के दुखने इस पर यह भी चाकु से भाइर किया और मनवर को भी चाकु सही माना था लेकिन मनवर इस वक्ति हाँ बैठा था इस कुर्सी पे चाकु उतर से लेकिन इसे चाकु इस तरह से मारा उसने यह ऐसा थो है तो नहीं कि खुनी वी दूतो है वो सकते हैं खुनिया भी भी आस पास हो, लट रहना, दोस्तर देखता हूं सर ये क्या है? मिन खर ये क्या है? ये क्या झालताँ सवालताँ साथ सायसी सार ये सादाँ सचिन सा, सा, मैं नीचे जा रही हूँ, सा, सचिन सा, सा शरांते अपिजीत सा, आप लोग यहां पे अरे, यहें चक्कर है क्या? सा, सा, सचिन सा यह जो से, सचिन सचिन अच्छा यह चक्कर है मैईकट असरी हो गया रहा है? कुछ-कुछ समझ में आ रहा है सचिन भाथ प्लानिंग के साथ किया गया है, सचिन तो नहीं बहुत चालाग है सर मतलब? इसके उपर और अडिटोरियम कौन से सीट पर बैटी थे तुम? फ्रेंट रो की फोर्थ सीट पर वहीं जहां पर मनौर बैठावा था अच्छा तो ये बेस्मेंट का कमरा खास मनौर को मारने के लिए बनाए गया है तो इसका मतलब शोग के दौरान किसी नी ये नौब घुमाया और मनौर को सीट से नीचे ले के आए करेक्ट जैसे जैवंती नीचे आई और उसके बाद मनौर का खून किया अब फिर नौब घुमाया और सीट के साथ मनौर को उपर महुचा दी तो ये थी मनौर की स्पेशल एंट्रे ठीक कहा अबेजे तो आखिर तुमने ये कमरा ढोड़ी लिया बगर अफसोस तुम लोग यहां से बच के नहीं जा सकते श्रिया सर वो देखो स्टेच पे श्वन्त है मर चुका है सिर्फ इसने मान। सर किसी का भी फोन नहीं लग रहा है कहीं उनकी जान को कोई खतरा तो नहीं है ने फेडी ऐसा नहीं हो सकता एक बात समझ में नहीं आ रहे सर इस स्टेच में हर लोग मर क्यो रहे है जल देखो आस पास देखो ये क्या है आंगड़ाने की लेकि नव बढ़ा नहीं पाऊँगे क्योंकि तुम लोग यहां से जिन्दा बचके नहीं जा पाऊँगे सर ये किसकी आवज है नीचे चल कर देखना होगा यहां से चलते है नहीं दिविया लाश के पास रो यह और रसर ढूना होगा मानना पड़ेगा भाई क्या दिमाग पाया यार तुमने वाँ मनोर के मानने के लिए क्या क्या तैरी की थी तुम आखिर मेरा ये तेज दिमाग काम आही गया इस सिट का उपर से नीचे आना ये नोब ये सब मेरे दिमाग के ही उपज थी अरे लेकिन मनोर ने बिगाड़ा क्या था मारना क्यों चाहते थे उसको तुम सिर्फ पैसो की खातिर इस ठेटर को बरबाद कर रहा था रोज मुझे धंकी देता कि राणा हावे में मत उड़ किसी और को स्टार मना दूँगा उसी वक्त मैंने ठान लिया कि मैं उसे मार कर इस ठेटर पर कबजा कर दूँगा और एक सच्चे कलाकार की तरह इसे आगे बढ़ाऊंगा लेकिन मनोहर स्पेशल एंट्री के लिए मान कैसे गया क्योंकि मैंने उसे कह दिया था कि मनोहर ये सोवा शो है तो कुछ भी करके उसे एक खास एंट्री करनी होगी मैंने उसे ये सीट भी दिखाए मैंने उसे कहा कि इसी कमरे से हम उसे स्टेज पर ले जाएंगे मैंने उसे ये भी कहा कि उसकी ये खास एंट्री देखकर लोग पागल हो जाएंगे ठेटर में तालिया गुझेरी वो मान गया और नाटक खतम होने के दस मिनिट पहले जब यश्वंद ने नौफ भुमाया और जैसे मनोहर मीके आया नथ्थो ने खन्यर फेगा और यश्वंद ने दुबारा मनार्गो उपर पहुचा दिया करी आपका में? यह है करी आपका यह एक है? तो ने खना है तो करी आपका है तो करी आपका है क्यों? राजु से नत्तु बन कर यहां अपना हुनर दिखानी चला है तू? सर्कस में काम करने का बहुत शोक है ना अब तुम दोनों के एक अनों के सर्कस में भेजेंगे जेल में पर मोर अपडेट्स सब्सक्राइब तो आर चैनल क्लिक दो शो लिंक और अजो वाचिंग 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 विडियो